Hello my dear students, welcome to the I M B education. तो आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं class eleventh unit first diversity in the living world में one shot वीडियोस, जहां पर हम ncert को कवर करेंगे, क्विक रिवीजन करेंगे। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं फर्स्ट चैप्टर से the living world. इस यूनिट के अंदर जो diversity in the living world है, फोर चैप्टर है, living world, biological classification, plant kingdom और एनिमल किंगडम। one shot का मतलब होता है केवल एक ही वीडियो के अंदर कंप्लीट चैप्टर को हम जो यहाँ पे कंप्लीट करेंगे, जहाँ पर इसकी क्विक रिवीजन देखी जाएगी और साथ में हम ये भी देखेंगे कि ncert से किस लाइन में जो है वो neet के क्वेश्चन आ चुके हैं और अगर कुछ एक क्वेश्चन जो है वो हम डिस्कस भी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत से बच्चे क्या करते हैं, जहाँ पे ये यूनिट स्टार्ट होती है, जितनी भी यूनिट है टोटल टेन यूनिट है, तो टेन यूनिट से पहले टोटल टेन साइंटिस्ट के बारे में जो मेंशन किया गया है। बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं कि इन जो साइंटिस्ट की इन्फॉर्मेशन होती है उसको स्किप कर देते हैं। और आपको बता दूं कि यहाँ पे इस साइंटिस्ट वाले पोर्शन से भी neet में कई बार क्वेश्चन आ चुका है। और यहाँ पर हमारे एक साइंटिस्ट दिए गए हैं अर्नस्ट मेयर, जो कि नाइनटीन ज़ीरो फोर से लेकर टू थाउजेंड फोर तक इस वर्ल्ड के अंदर थे। उन्होंने भी बहुत सारे काम किए और यहाँ से भी neet टू थाउजेंड सिक्सटीन में क्वेश्चन आया हुआ था। अब यहाँ पर बात करते हैं थोड़े से अर्नस्ट मेयर साइंटिस्ट के बारे में। तो ये जो बोर्न हुए तो फाइव जुलाई नाइनटीन ज़ीरो फोर में, कहाँ पर, जर्मनी के अंदर। उनका नाम क्या था, अर्नस्ट मेयर था। उनकी स्टडी हुई थी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर, जो कि आपकी इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट थे, यानी जो इवोल्यूशन होता है उसके अंदर। अब क्वेश्चन कैसा पूछा जा सकता है, who is the Darwin of the twentieth century. जो यह मेयर अर्नस्ट मेयर थे उनको the Darwin of the twentieth century भी बोला गया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट लाइन हो जाती है। सेकंड क्या हो जाती है, one of the hundred greatest scientist of the all time. जितने भी अभी तक साइंटिस्ट हुए हैं उनमें टॉप हंड्रेड के अंदर इनका नाम आता है अर्नस्ट मेयर का। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो मेयर ने जो वो ज्वाइन की थी हार्वर्ड फैकल्टी, यानी यहाँ पे ही इन्होंने स्टडी की, फिर यहाँ पे ही इनकी फैकल्टी के अंदर ये काम करने लगे of art and science in nineteen fifty three and retired कब हुए यहाँ पे ये नाइनटीन सेवेंटी फाइव में। अब इनको यहाँ पर एक टाइटल दिया गया है। अब इसी टाइप के जो वो क्वेश्चन आ सकते हैं। ये टाइटल कौन सा title, Alexander Agassiz professor of zoology emeritus. ये जो टाइटल है ये किसको मिला है, अर्नस्ट मेयर को मिला हुआ है। Throughout his nearly eighty year career his research span ornithology, ornithology क्या होती है जो कि बर्ड्स के ऊपर स्टडी की जाती है, taxonomy, zoo geography, evolution, systematic and the history and philosophy of the biology. तो इन सभी फील्ड के अंदर जो उन्होंने रिसर्च की थी, किसने, अर्नस्ट मेयर ने। इसके अलावा लिखा हुआ है he almost single handedly made the origin of species diversity the central question of the evolutionary biologist that is the today. He also, अब ये इंपॉर्टेंट है, यहीं से ये लाइन जो है वो आपकी neet टू थाउजेंड सिक्सटीन में आई थी फेज टू के अंदर। He also pioneered the currently accepted definition of biological species. तो जो बायोलॉजिकल स्पीसीज की करंटली जो डेफिनेशन है वो किसने दी थी, अर्नस्ट मेयर ने दी थी। इन्होंने ही पायोनियर की थी, तो अर्नस्ट मेयर ने दी थी। अब इस टाइप का करेक्ट और इनकरेक्ट के अंदर neet टू थाउजेंड सिक्सटीन में फेज टू में क्वेश्चन आया था, definition of biological species was given by Ernst Mayr. तो ये क्या ये करेक्ट है या इनकरेक्ट है? तो जी हाँ, डेफिनेशन ऑफ बायोलॉजिकल स्पीसीज किन्होंने दी थी, अर्नस्ट मेयर ने, ये करेक्ट स्टेटमेंट थी। तो इस टाइप का हमें याद रखना पड़ता है। Mayr was awarded the three prize widely regarded as the triple crown. अब यहाँ पे ऐसा भी पूछा जा सकता है कि ट्रिपल क्राउन किसको मिला था, वो भी अर्नस्ट मेयर को मिला था।
कौन कौन से अवार्ड मिले थे? सबसे पहला था दी बेलेजन प्राइज नाइनटीन एटी थ्री के अंदर, international prize for biology nineteen ninety four के अंदर and Crafoord prize in nineteen ninety nine के अंदर। मेयर डाइड कब हो गए थे? हंड्रेड ईयर की एज में टू थाउजेंड फोर के अंदर। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है जो भी साइंटिस्ट यहाँ पे मेंशन किया गया होता है। ओके, अब हम स्टार्ट करने वाले हैं first chapter the living world. इसका कितना वेटेज है ये आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है टू थाउजेंड सेवनटीन से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक। तो आप ये मान सकते हो on an average one question जो इससे आता है। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं the living world होता क्या है, what is living, living क्या होता है। अब यहाँ पे बहुत सारे हमने टेंथ क्लास के अंदर भी पढ़ के आए हैं लिविंग और नॉन लिविंग के अंदर डिफरेंस, यानी लिविंग वो होता है जहाँ पर हमारे सेल्स होते हैं, जो सेल से मिलकर बनता है उसको लिविंग बोलते हैं। बट यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आएंगी जिससे हमें पता चलेगा कि किसको हम लिविंग बोल सकते हैं और किसको हम नॉन लिविंग बोल सकते हैं। एक जैसे कि सभी चैप्टर के अंदर होता है फर्स्ट पैराग्राफ इतना ज़्यादा यहाँ पर कुछ मेंशन किया नहीं गया, ये केवल यही बताया गया कि इस चैप्टर के अंदर हम क्या चीज़ें हम पढ़ेंगे। तो हमारा सबसे मेन जो क्वेश्चन आता है वो यही आता है कि what is living. अब लिविंग क्या होता है, देखिए यहाँ पे लिखा है when we try to define living we conventionally look for distinctive characteristics exhibited by the living organism. तो यानी लिविंग क्या होता है, लिविंग जब हम डिफाइन कर रहे होते हैं तो हम ये देखते हैं कि कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स है जो लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो यहाँ पर ncert में मेंशन किए गए हैं वो सबसे पहला हो गया ग्रोथ, फिर reproduction, ability to sense environment and mount a suitable response come to our mind. यानी यहाँ पे ग्रोथ हो सकती है, रिप्रोडक्शन हो सकता है, एबिलिटी टू सेंस एनवायरनमेंट यानी कॉन्शियसनेस हो सकती है और उसके प्रति रिस्पॉन्ड करना भी हो सकता है। Okay, one can add a few more feature, और भी फीचर ऐड किए जा सकते हैं जैसे metabolism, ability to self replicate, self organize, interact and emergence to this list. ये जो जितने भी यहाँ पर करेक्टरिस्टिक्स दिए गए हैं ये करेक्टरिस्टिक्स किसके होते हैं, लिविंग के। कौन कौन से हो सकते हैं, ग्रोथ हो सकता है, रिप्रोडक्शन हो सकता है, कॉन्शियसनेस हो सकता है जिसको बोलते हैं एबिलिटी टू सेंस एनवायरनमेंट। इसके अलावा हो सकता है आपका कौन कौन सा metabolism, ability to self replicate, self organize, interact and emergence. तो ये सब कुछ किसके अंदर आ सकते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं लिविंग के। हम एक एक करके डिस्कस किया गया है ncert में। सबसे पहले बात की गई है ग्रोथ की। तो यहाँ पर बात करते हैं ग्रोथ की। यहाँ पे साफ साफ लिखा गया ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो, यानी जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं वो क्या होते हैं, ग्रो करते हैं, चाहे वो यूनिसेलुलर हो चाहे वो आपका मल्टी सेलुलर हो। अब लिखा गया increase in mass and increase in number of individual are twin characteristics of growth. अब हम ग्रोथ किसको बोल सकते हैं, या तो उसका मास जो वो इंक्रीज हो जाए या फिर वहाँ पे नंबर्स जो है वो इंक्रीज हो जाए। जैसे यूनिसेलुलर के केस में क्या होगा, यूनिसेलुलर जो डिवाइड कर जाएगा उसके क्या हो जाएंगे, नंबर इंक्रीज हो जाएंगे। तो ये भी किसके अंदर आता है, ग्रोथ के अंदर आता है। तो इसको हम बोलते हैं क्या, ये होती है ग्रोथ। अब क्या ये लिविंग के अंदर भी हो सकती है या नॉन लिविंग के अंदर हो सकती है, तो ये दोनों के अंदर हो सकती है। देखिए लिखा है a multi cellular organism grow by cell division. Multi cellular organism जो होता है वो ग्रो करता है सेल डिवीजन से। प्लांट के अंदर क्या होता है, this growth by cell division occur continuously throughout their life span. अब जो प्लांट्स होते हैं उनके अंदर जो आपकी ग्रोथ होती है वो continuously throughout the life span चलती रहती है, बट एनिमल्स में नहीं होता। एनिमल्स में क्या होता है, this growth in seen only up to a certain age, but ये एक टाइम तक ही दिखाई देती है।
बट बहुत सारी चीज़ें हैं जो कंटिन्यू ग्रो करती रहती है, जैसे आपके हेयर हो गए, जैसे आपके नेल्स हो गए, ओके, तो ये भी क्या है, कंटिन्यूसली ग्रो करते रहते हैं, बट आपका एक पर्टिकुलर साइज होता है, उसके बाद में ज़्यादातर ग्रोथ नहीं होती है, ऐसा बोला गया है। यानी एक शेप एंड साइज जो वो मेंटेन कर लेता है। However cell division occur in certain tissue to replace lost cell. इसके अलावा जो है कुछ अगर सेल्स चले जाते हैं तो उनको लॉस जो अगर हो जाता है सेल्स, तो वहाँ पे रिप्लेस करने के लिए नए सेल भी आ सकते हैं। Unicellular organism grow by cell division, तो हमने बता दिया था कि यूनिसेलुलर में क्या होता है कि सेल डिवाइड ही होगा तो उसी को हम क्या बोलते हैं, वो ग्रोथ कर रहा है। One can easily observe in this in vitro culture by simply counting the number of cell under the microscope. In vitro क्या होता है, यानी एक लिविंग जो है वो रिएक्शन हो रही है, तो वहाँ पर क्या हो रहा है, एक सेल जो वो डिवाइड कर रहा है। In majority of the higher animal and plant growth and reproduction are mutually exclusive event. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है और ये आपका क्वेश्चन आ चुका है, यहाँ से neet के अंदर ये लाइन आ चुकी है। Majority of the higher animal के अंदर और प्लांट्स के अंदर क्या होता है, ग्रोथ और रिप्रोडक्शन जो वो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स होते हैं। यानी जो हायर प्लांट्स या एनिमल्स होते हैं वो पर्टिकुलर पहले ग्रोथ करते हैं, then वो रिप्रोडक्शन स्टार्ट करते हैं, तो वो एक म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट होता है। ओके, आगे लिखा है one must remember that the increase in body mass is considered as growth. तो अगर वो जो है इंक्रीज मास हो रहा है तो उसको भी ग्रोथ बोला जा सकता है। तो अब यहाँ पे ये क्वेश्चन आता है कि क्या नॉन लिविंग के अंदर भी जो वो ग्रोथ हो सकती है, तो non living object also growth, तो नॉन लिविंग के अंदर भी ग्रोथ होती है। If you take increase in body mass as a criteria for growth, अगर हम बॉडी मास को इंक्रीज करने की बात करें तो वहाँ पर वो ग्रोथ हो सकती है। कैसे? Mountains, boulders and sand mounds do grow, वो भी क्या करते हैं, ग्रो करते हैं। पहले माउंटेन का साइज छोटा होता है, फिर उसके ऊपर और मिट्टी ऐसे आके इकट्ठी रहती है, धीरे धीरे वो क्या होता है, उसका पूरा साइज बड़ा हो जाता है। बट इनमें क्या डिफरेंस है, लिविंग और नॉन लिविंग में क्या डिफरेंस होगा? However, this kind of growth exhibited by non living object is by accumulation of material on the surface. यानी जो नॉन लिविंग है उसके ऊपर क्या हो रहा है, मटेरियल जो ऊपर की तरफ जो एक्यूमुलेट हो रहा है उसकी वजह से साइज इंक्रीज हो रहा है। बट लिविंग में क्या होता है, in living organism growth is from inside. तो लिविंग के अंदर क्या होता है, जो ग्रोथ होती है वो क्या होती है, अंदर से होती है। इसीलिए यहाँ पे देखिए बोला गया growth therefore can not be taken as a defining property of living organism. ये नहीं बोल सकते कि ये डेफिनेटली जो लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर होगी ही होगी, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ये नॉन लिविंग के अंदर भी हो सकता है growth. Condition under which it can be observed in all living organism have to be explained and then we understand that is the characteristics of living system. तो ये कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकता है लिविंग सिस्टम का। क्यों? क्योंकि डेड ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो ग्रो नहीं करते हैं। उसके बाद में बात आती है रिप्रोडक्शन की। अब री क्या होता है, मतलब कोई चीज़ रिपीट होना, और प्रोडक्शन यानी किसी चीज़ का प्रोडक्शन जो वो बार बार रिपीट हो रहा है, that is mean reproduction हो रहा है यहाँ पे। तो रिप्रोडक्शन किसके अंदर हो सकता है, लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर हो सकता है।
और होता भी है क्योंकि ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है किसी भी स्पीसीज जो है उसका एग्जिस्टेंस बनाए रखने के लिए। मल्टी सेलुलर के अंदर क्या होता है, reproduction refer to the production of progeny possessing feature more or less similar to those of the parents. यानी जैसे वो स्पीसीज है उसी टाइप की स्पीसीज को कंटिन्यूसली बनाना है, उसी टाइप के ऑर्गेनिज्म हमें रिप्रोड्यूस करने हैं। Invariably and implicitly we refer to the sexual reproduction. और इस टाइप का रिप्रोडक्शन क्या बोलते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि सभी के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। अब देखिए कैसे, organism reproduce by asexual means also fungi multiply and spread easily due to the million of asexual spores they produce. तो फंजाई जो वो बहुत ज़्यादा ग्रो कर सकती है, वो अलग अलग एसेक्सुअल स्पोर बनाती है इस टाइप से। इसके अलावा आगे लिखा गया है, in lower organism like yeast and hydra we observe budding, in planaria flatworms we observe true regeneration, a fragment organism regeneration, the lost part of its body become new organism. तो यहाँ पर अलग अलग रिप्रोडक्शन बताई गई है। ये जो आपका रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म चैप्टर है उसके अंदर भी यहाँ पर इन चीज़ों को मेंशन किया जाएगा, तो ये चीज़ भी ध्यान रखना। ओके, आगे लिखा गया है यहाँ पर the fungi, the filamentous algae, the protonema of mosses all easily multiply by fragmentation. तो यानी जो फंजाई है, फिलामेंटस एल्गी है या फिर प्रोटोनिमा ऑफ मोसेस है, उनके अंदर भी क्या होता है, फ्रेगमेंटेशन होता है, जो कि एक टाइप का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। When it comes to unicellular organism like bacteria, unicellular algae और amoeba, reproduction is synonymous with growth. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यानी ये ग्रोथ और रिप्रोडक्शन बिल्कुल साथ साथ में चलते हैं। Means increase in number of cell. मान लीजिए एक सेल है, वो थोड़ा सा इंक्रीज होने के बाद क्या कर देता है, डिवाइड कर देता है, तो इसकी ग्रोथ भी हो चुकी है और यहाँ पे इसके नंबर भी इंक्रीज हो चुके हैं, इसका रिप्रोडक्शन भी हो चुका है। तो रिप्रोडक्शन क्या होता है, सिनोनिमस रहता है विद ग्रोथ। अब आपको बता दूं कि ये जो लाइन है ये भी आपका neet टू थाउजेंड सिक्सटीन के अंदर आ चुकी है, उसी सेम में करेक्ट इनकरेक्ट वाले के अंदर जहाँ पर अर्नस्ट मेयर आया था उसी क्वेश्चन के अंदर ये आ चुकी है। तो ये लाइन भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। ओके, आगे देख लेते हैं। आगे लिखा है we have already defined the organism equivalent to increase in cell number of mass and we notice that in single celled organism we are not very clear about the uses of these two terms. तो हम ये बिल्कुल क्लियर नहीं कर सकते यूनिसेलुलर के अंदर कि वहाँ पे ग्रोथ हो रही है या रिप्रोडक्शन हो रहा है। क्यों? क्योंकि जैसे ग्रोथ होती है उसको क्या कर जाता है, डिवाइड कर जाता है, इसलिए हम इतने ज़्यादा श्योर नहीं है। Further there are many organism which do not reproduce. तो बहुत सारे ऐसे भी ऑर्गेनिज्म हैं जो रिप्रोडक्शन करते नहीं है, जैसे आपका म्यूल्स हो सकता है, स्टेराइल वर्कर बीज हो सकती है, इनफर्टाइल ह्यूमन कपल्स हो सकती हैं जो रिप्रोडक्शन करते ही नहीं है। तो क्या वो क्या लिविंग नहीं है? जी हाँ, वो भी लिविंग होते हैं। इसलिए हम ये नहीं बोल सकते कि reproduction also can not be an all inclusive defining characteristics of living organism. तो इसलिए इसको Completely डिफिनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं बोल सकती है कि रिप्रोडक्शन अगर नहीं हो रही तो वो लिविंग है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। अनदर कैरेक्टरिस्टिक्स, ये सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है, that is metabolism. Now what is metabolism? Metabolism बोलते हैं the sum of all the chemical reaction, जितनी भी केमिकल रिएक्शन जो कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर हो रही होती है उसको क्या बोलते हैं, मेटाबॉलिज्म बोलते हैं, जिसके अंदर आपके कैटाबॉलिज्म प्लस एनाबॉलिज्म, ये दोनों की दोनों क्या आती है, मेटाबॉलिज्म, यानी ये मेटाबॉलिज्म के ही पार्ट हैं।
लिखा है all living organism are made up of chemicals, these chemicals small big belonging to various class size function etcetera are constantly being made and change into some other biomolecule. These conversion are chemical reaction to metabolic reaction. There are thousand of metabolic reaction occur simultaneously inside the living organism. तो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर बहुत सारी ऐसी रिएक्शन हो रही होती है। All plant and animal fungi microbe exhibit metabolism. लिखा है definition, the sum total of all the chemical reaction occurring in our body is metabolism. तो जितनी भी रिएक्शन केमिकल रिएक्शन हो रही होती है उसको क्या बोलते हैं हम, मेटाबॉलिज्म बोलते हैं। No non living object exhibit metabolism. तो जो कोई भी नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर कभी भी मेटाबॉलिज्म नहीं होती है। तो आप ये बोल सकते हो कि ये डिफाइनिंग फीचर है, यानी अगर आपको बोल दिया जाए कि लिविंग और नॉन लिविंग में मेन डिफरेंस, तो आप ये बोल सकते हो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर मेटाबॉलिज्म होती है और नॉन लिविंग के अंदर मेटाबॉलिज्म नहीं होती है। Metabolic reaction can be demonstrate outside of the body in cell free system. अब ये इंपॉर्टेंट लाइन है, यहाँ पे बात ध्यान से समझना। An isolated metabolic reaction outside the body of an organism performed in a test tube is neither living nor non living. तो अगर एक लिविंग रिएक्शन हो रही है, क्या हो रही है, लिविंग रिएक्शन हो रही है outside of the body. Hence, while metabolism is a defining feature of all living cells without exception, isolated metabolic reaction in vitro are not living thing but surely living reaction. तो जो बाहर रिएक्शन हो रही है वो कभी भी लिविंग थिंग्स नहीं होती है, बट वो लिविंग रिएक्शन होती है, डिफरेंस होता है। जैसे आप बोल सकते हो test tube baby, test tube baby के अंदर क्या किया जाता है, स्पर्म लिया जाता है और ओवम लिया जाता है, उनकी रिएक्शन बाहर करवाई जाती है आउटसाइड the body. जो वो रिएक्शन हो रही है वो लिविंग रिएक्शन है, बट क्या वो लिविंग थिंग है? जी नहीं, वो लिविंग थिंग नहीं है, केवल लिविंग रिएक्शन होती है। तो आप इस हिसाब से बोल सकते हो कि cellular organisation of the body is the defining feature of the life form, या फिर metabolism is the defining feature of the life form. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कॉन्शियसनेस की। अब कॉन्शियसनेस क्या होता है, जहाँ पे कोई भी जो स्टिमुलाई है वो हमें मिलती है और फिर उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, जो वो रिस्पॉन्ड करते हैं। Perhaps the most obvious and technically complicated feature of the living organism is that the ability to sense their surrounding और environment and respond to these environmental stimuli with could be physical हो सकता है, केमिकल हो सकता है या फिर बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स हो सकता है। We sense our environment through our sense organ. Plant respond to external factor like light, water, temperature, other organism, pollutants etcetera. तो प्लांट्स होते हैं वो भी रिस्पॉन्ड करते हैं। अब यहाँ से भी जो वो आपका एक क्वेश्चन आ चुका है, देखिए फोटो पीरियडिज्म, यानी फोटो पीरियडिज्म क्या होता है कि किसी प्लांट को कितनी लाइट मिलेगी। Photo period affect reproduction in seasonal breeders both plant and animal. तो यानी जो लाइट होती है, डे की जो लाइट होती है वो भी अफेक्ट डाल सकती है किसके ऊपर, जो सीजनल ब्रीडर्स होते हैं उनके रिप्रोडक्शन के ऊपर, चाहे वो प्लांट हो चाहे एनिमल हो। ये लाइन भी आपकी neet टू थाउजेंड सिक्सटीन में फेज टू में आ चुकी है, जहाँ पे करेक्ट इनकरेक्ट में आया था, जो पहले स्टेटमेंट आ चुकी है वहाँ से ये स्टेटमेंट भी आ चुकी है।
तो जी हाँ, फोटो पीरियोडिज्म जो वो अफेक्ट डालता है। All organism handle chemical entering their bodies, all organism therefore are aware of their surrounding. तो जितने भी जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो अपनी सराउंडिंग से अवेयर रहते हैं। ओके, जैसे बिल्कुल सुनसान गली में अगर आप भी जाओगे रात को तो वहाँ पे अगर कोई डॉग बैठा है वो भी आपको देख के भौंकेगा, क्योंकि वो भी अवेयर होता है अपनी सराउंडिंग से। Human being is the only organism who is aware of himself. और ह्यूमन बीइंग केवल अकेला है जिसके पास सेल्फ कॉन्शियसनेस हो सकती है। जहाँ पे सेल्फ कॉन्शियसनेस होती है इसका मतलब है कि वो अपना फ्यूचर जो है वो सोच सकता है आगे के बारे में। Consciousness therefore become the defining property of living organism. तो कॉन्शियसनेस जो वो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है। ओके, मान लीजिए अगर कोई व्यक्ति कोमा में है तो वहाँ पे मेटाबॉलिज्म तो हो रही है, इसीलिए वो डिफाइनिंग फीचर है। ओके, मतलब किसी ने डिफाइनिंग फीचर बोल दिया, इसका मतलब आप उसको ये नहीं बोल सकते ये चीज़ होगी या नहीं होगी। अगर कोई लिविंग है उसके अंदर वो डिफाइनिंग फीचर है, मतलब मेटाबॉलिक वहाँ पे रिएक्शन हो रही है, बट क्या वो कॉन्शियस है? वो कॉन्शियस भी नहीं है, ना ही सेल्फ कॉन्शियसनेस है। अगर वो कोमा में चला गया है तो, पर क्या वो लिविंग है? जी हाँ है। तो इस डिफरेंस को याद रखना। ओके, आगे लिखा भी हुआ देखिए, when it comes to human being it is all more difficult to define the living state. We observe patient lying in coma in hospital virtually supported by mechanism which replace heart and lungs. The patient is otherwise brain dead. तो वो ब्रेन डेड तो है, उस the patient is no self consciousness, पर क्या वहाँ पे मेटाबॉलिज्म है? जी हाँ, वहाँ पे मेटाबॉलिज्म है, इनसाइड में रिएक्शन बहुत सारी हो रही है। तो क्या वो लिविंग है या नॉन लिविंग? वो लिविंग है, क्यों? क्योंकि वहाँ पे मेटाबॉलिज्म हो रही है। ओके, अब यहाँ पे ये ज़्यादा इतना इंपॉर्टेंट जो है वो पैराग्राफ नहीं है। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे किस करने वाले हैं diversity in the living world के बारे में। यानी डाइवर्सिटी का मतलब क्या होता है? विभिन्नता, यानी अलग अलग टाइप के जो ऑर्गेनिज्म हमें दिखाई देते हैं उसी को बोलते हैं डाइवर्सिटी। और ये living world के अंदर बहुत प्रकार की होती है। अब लिखा है देखिए फर्स्ट लाइन में, if you look around you will see a large variety of living organism, be it be potted plants, insect, birds, your pets और अदर एनिमल एंड प्लांट्स, अलग अलग टाइप के जो भी हो सकते हैं। अब यहाँ पे लिखा हुआ है each different kind of plant, animal and organism that you see represent a species. यानी आप जो भी एक अलग जो भी डिफरेंट काइंड का अगर आप कोई प्लांट देख रहे हो या फिर एनिमल देख रहे हो या कोई भी ऑर्गेनिज्म देख रहे हो, वो किसको रिप्रेजेंट करता है? वो रिप्रेजेंट करता है एक डिफरेंट स्पीसीज को। The number of species that are known and describe range between one point seven to one point eight million. तो अभी तक जो टोटल स्पीसीज हम डिस्क्राइब कर चुके हैं वो वन पॉइंट सेवन से लेके वन पॉइंट एट मिलियन तक है। ये क्या रेफर करता है? This refer to biodiversity. Bio का मतलब है जो लाइफ है उसके अंदर डिफरेंट टाइप की जो डाइवर्सिटी हमें देखने को मिलती है, या सिंपल कह सकते हैं और the number and type of organism present on the earth. यानी अलग अलग नंबर, बहुत सारे टाइप के डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म है और हर एक का अलग अलग नंबर है, मतलब कोई कम है कोई ज़्यादा है, इस टाइप से। पर क्या ये टोटल इतना ही है, one point seven to one point eight million लिखा हुआ है। We should remember here that as we explore new area, जैसे जैसे हम न्यू एरियाज को एक्सप्लोर कर रहे हैं and even old ones, the new organism are continuously being identify. तो जो नए नए ऑर्गेनिज्म हमें अब भी मिल रहे हैं।
आगे इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें कि डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म है तो हम उनका नाम लेते हैं, मतलब कि ये डॉग हो गया, जैसे हम अपने घर में अगर कोई पेट रख रहे हैं उसका नाम रखते हैं, तो यहाँ पर क्या जितने भी ऑर्गेनिज्म उनका नाम अलग अलग होता है, इसको लेकर कुछ लिखा हुआ है। देखिए, we know the plants and animals in our own area by their local names. तो जो भी हमारे एरिया के अंदर जो प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं हम उनको केवल लोकल नाम से ही जानते हैं। These local name would vary from place to place, और ये प्लेस टू प्लेस जो है वो डिफर कर सकते हैं। Okay, even within a country, आप हमारी कंट्री के अंदर ही अगर आप ले लीजिए तो बहुत सारी लैंग्वेज है, तमिल है, तेलुगु है, मलयालम है, हिंदी है, इंग्लिश है, पंजाबी है, और भी डिफरेंट टाइप की जो है बहुत सारी लैंग्वेज है। तो वहाँ पर जो भी अलग अलग लोकल नेम है वो डिफर कर जाएंगे एक सेम कंट्री के अंदर। तो अब क्या करें कि हर एक ऑर्गेनिज्म को हम सेम नाम से पहचान पाए, यानी कोई भी एक ऑर्गेनिज्म है, जैसे आपका एक नाम है, अगर आप वर्ल्ड में कहीं पर भी जाओगे तो आपको उसी नाम से पहचाना जाएगा। उसी तरह ऑर्गेनिज्म का नाम रखा जाता है, वो ऐसा नहीं होता, वो एक प्रोसेस होता है। लिखा है देखिए, hence there is a need to standardize the naming of living organism. तो लिविंग ऑर्गेनिज्म को नेम को स्टैंडर्डाइज कर दिया गया, such that a particular organism is known by the same name all over around the world. This process is called nomenclature. तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, नोमेनक्लेचर कहते हैं। एक प्रोसेस होता है जिसके द्वारा किसी भी ऑर्गेनिज्म को नाम दिया जाता है। अब नोमेनक्लेचर हम ऐसा नहीं है कि किसी को भी नाम दे पाए, उससे पहले हमें क्या पता होना चाहिए। देखिए, the nomenclature naming is only possible when the organism is described correctly and we know to what organism the name is attached to. तो यानी हमें पहले उसको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। मैं आपको ये बोल दूं कि आप किसी का भी एक नाम रख दीजिए, तो मान लीजिए आप नाम कुछ भी रख देते हैं, ठीक है, तो आपको ये नहीं पता है कि वो डॉग है, केट है, या फिर वो मेल है या फीमेल है, वो ह्यूमन है, वो क्या है। अगर आप ऐसे ही नाम नहीं दे सकते तो पहले उसको आइडेंटिफाई करना जरूरी है। जब वो आइडेंटिफाई हो जाएगा उसके बाद में क्या किया जाएगा, उसका नोमेनक्लेचर यानी नाम दिया जाएगा। अब नाम देने के लिए यहाँ पे दो अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन बनाई हुई है। For plant scientific names are based on agreed principle and criteria which are provided in international code for botanical nomenclature. यानी जितने भी प्लांट्स हैं, प्लांट्स का नाम देने का काम किसका है, international code for botanical nomenclature I C B N. अब आपको बता दूं कि यहाँ से ए I P M T में भी क्वेश्चन आ चुका है, neet टू थाउजेंड सिक्सटीन में भी आ चुका है और neet टू थाउजेंड नाइनटीन में भी आ चुका है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ओके, तो ये तो हो गए प्लांट्स के लिए। अब एनिमल्स के लिए क्या होगा, animals taxonomist have evolved international code of zoological nomenclature. तो यहाँ पर तो बोटेनिकल नोमेनक्लेचर है और एनिमल्स के लिए क्या हो गया, जूलॉजिकल नोमेनक्लेचर हो गया, जो सभी नाम्स देते हैं। The scientific name ensure that each organism has only one name. और ये क्या इंश्योर करते हैं कि एक ऑर्गेनिज्म को केवल एक ही नाम दिया जाए, चाहे वो वर्ल्ड में कहीं पर भी हो। They also ensure that such a name has not been used for any other known organism. जो नाम दे दिया है वो फिर किसी भी अदर ऑर्गेनिज्म को नाम नहीं दिया जाएगा। जैसे हमारे क्या होता है कि एक नाम के बहुत सारे मिल जाते हैं, जिससे आपका जो भी नाम होगा अगर आप सर्च करोगे तो उस नाम के भी बहुत होते हैं, बट एनिमल्स में या फिर प्लांट्स में ऐसा नहीं होता। जो साइंटिफिक नेम दिए जाते हैं वो केवल एक के लिए एक ही रहता है। ओके, अब हम आगे बात करते हैं कि इसका एक रूल क्या है। तो biologist follow the universally accepted principle to provide scientific name. तो एक यूनिवर्सली एक्सेप्टेड प्रिंसिपल है जिसको फॉलो किया जाता है, और ये किसने दिया था? ये दिया था कार्ल्स लीनस ने। अब ये क्या है, यहाँ पर जो भी नाम होगा उसके अंदर दो कंपोनेंट होंगे, each name has two component. कौन कौन सा? The generic name and specific epithet. दो कंपोनेंट होंगे, जेनरिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट। अब यहाँ पे दो कंपोनेंट है। This system of providing a name of two component is called binomial nomenclature. इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? बायोनोमियल नोमेनक्लेचर बोला जाता है। और this naming system किसने दिया था? ये कार्ल लीनस ने दिया था। अब इसके अंदर होता क्या है, देखिए, this naming system using a two word, यहाँ पे दो वर्ड का फॉर्मेट होता है, was found convenient. Let us take an example. एक मैंगो का एग्जांपल लेते हैं। अगर हमें मैंगो जो हमारे इंडिया के अंदर मिलता है, अगर उसको हम नाम देंगे तो क्या देंगे? Providing a scientific better name, the scientific name of mango is written as Mangifera indica. तो अगर हम मैंगो का नाम होगा तो वो क्या होगा? मैग्नीफेरा इंडिका होगा। अब ये मैग्नीफेरा और इंडिका क्या है? देखिए, मैग्नीफेरा रिप्रेजेंट the genus, तो जो मैग्नीफेरा है वो जीनस को रिप्रेजेंट करेगा और इंडिका जो है वो पर्टिकुलर स्पीसीज को रिप्रेजेंट करेगी। अब ये जो मैग्नीफेरा है ये सेम रह सकता है और यहाँ पे स्पीसीज अलग अलग हो सकती है। ओके, तो यहाँ पर जो मैग्नीफेरा होता है वो जीनस को रिप्रेजेंट करता है और इंडिका जो वो स्पीसीज को रिप्रेजेंट करती है। तो यहाँ पे टू नेम हो गए मैंगो के, मैग्नीफेरा इंडिका, इसलिए नाम दे दिया गया बायोनोमियल नोमेनक्लेचर। अब अगर हमें अदर्स के भी नाम ऐसे देने हैं तो उसके लिए कुछ रूल बनाए गए हैं। Other universal rules of nomenclature are as follows. अब ये जो रूल्स है यहाँ तक ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपका A I P M T two thousand twelve में भी आ चुका है, टू थाउजेंड सिक्सटीन में भी आ चुका है और टू थाउजेंड नाइनटीन में भी आ चुका है, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सभी रूल्स अच्छे से पढ़ने होंगे। Biological names are generally in Latin. अब देखिए लैटिन एक लैंग्वेज है, ज़्यादातर आप देखोगे Biology के अंदर लैटिन लैंग्वेज बहुत ज़्यादा यूज़ की गई है। रिटर्न इन इटैलिक्स, इटैलिक्स क्या होता है, जैसे आप यूज़ करते हो ना बोल्ड, इटैलिक्स, अंडरलाइन, तो इटैलिक्स में क्या होता है थोड़ा सा टेढ़ा हो जाता है। तो यहाँ पर आप देखोगे ध्यान से तो यहाँ पर ये जो मैग्नीफेरा इंडिका है ये आपको अदर जो लेटर्स लिखे हैं उससे थोड़ा सा इटैलिक्स में लिखा गया, यानी टेढ़ा करके लिखा गया। तो Biology नेम का जो वर्ड होगा ये मैग्नीफेरा और इंडिका क्या है, ये लैटिन लैंग्वेज के हैं और रिटर्न कैसे किए गए, इटैलिक्स में किए गए। अगर वो किसी अदर लैंग्वेज में है, मान लीजिए इंग्लिश में है, हिंदी में है, तो उनको पहले क्या किया जाएगा, लैटिनाइज्ड किया जाएगा और derived from Latin irrespective of their origin. ये चाहे कहीं पर भी है, बट जब हम उसको नाम देंगे तो हम उसको सबसे पहले उस लैंग्वेज को किस में करेंगे, लैटिन लैंग्वेज के अंदर कन्वर्ट करेंगे। The first word is in a biological name represent the genus while the second component denote the specific epithet. ये तो हमें पता है कि पहला जीनस होगा, सेकंड स्पेसिफिक एपिथेट होगा। थर्ड रूल क्या कहता है, both the word in a biological name when hand written. अगर मान लो मैं ऐसे लिखता हूँ कि मैग्नीफेरा इंडिका, ओके, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सेपरेटली अंडरलाइन करना पड़ेगा। आर सेपरेटली अंडरलाइंड और प्रिंटेड इन इटैलिक्स। अगर प्रिंट करें तो इटैलिक्स में करेंगे और हैंड रिटन करें तो उनको सेपरेटली अलग अलग अंडरलाइन करना पड़ेगा।
ये क्या बताता है? ये बताता है इंडिकेट their Latin origin, कि ये जो है इनका ओरिजिन जो लैटिन लैंग्वेज से है। फोर्थ रूल क्या कहता है? The first word denoting the genus start with a capital letter. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो फर्स्ट वर्ड होगा वो कैपिटल लेटर से स्टार्ट होगा, while the specific epithet है start with a small letter. तो यहाँ पर कैपिटल नहीं आएगा, यहाँ पर केवल स्मॉल आएगा। देखो जो है मैग्नीफेरा और इंडिका, यहाँ पे क्या है स्मॉल आए, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको ऑप्शन दे देंगे मैग्नीफेरा, एक में तो स्मॉल इंडिका लिख देंगे और एक में लार्ज आई लिख देंगे इंडिका के अंदर। तो ऐसे रूल में ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है और पूछा भी गया है, तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी। अब अगर यहाँ पर किसी एक साइंटिस्ट ने उस चीज़ के बारे में ऑथर ने जो वो बहुत ज़्यादा डिटेल में बताया है तो उस नाम को साइंटिस्ट को भी हम लास्ट में लिख सकते हैं। देखिए, name of the author appears after the specific epithet at the end of biological name and written as an abbreviated form. Abbreviated मतलब शॉर्ट फॉर्म। मैग्नीफेरिका इंडिका लिन, अब यहाँ पे ये एल I double N का क्या मतलब होता है, ये क्या इंडिकेट कर रहा है Linn? It indicate that the species was first described by Linnaeus. तो ये जो स्पीसीज थी इंडिका वाली, ये सबसे पहले किसने डिस्क्राइब की? लिनस ने। तो इसीलिए यहाँ पे उसकी short form L I double N लिख दिया गया मैग्नीफेरा इंडिका के बाद में। तो ये क्लियर हो गया बाइनोमियल नोमेनक्लेचर तक। अब हम आगे चलते हैं, अब हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन और टैक्सा के बारे में। Now what is classification? Classification का क्या मतलब होता है? जो भी आप अरेंजमेंट करते हो, जैसे क्लास होती है, क्लास में आपको क्या कहते हैं, जो भी एक ग्रुप होता है उसको एक कन्वीनियंट कैटेगरी के हिसाब से बना लेते हैं। जैसे स्कूल के अंदर मान लीजिए first, second, third, fourth, fifth, sixth, ऐसे अलग अलग क्लास हो गई। ये क्लास क्या हुई, ये आप ये बोल सकते हो कि ये उसका एक क्लासिफिकेशन हो गया। आपसे मैं पूछ लूँ कि सिक्स्थ क्लास के बच्चे कहाँ हैं, तो आप एक अगर स्कूल में हो तो आप तुरंत बता दोगे कि उस रूम में आपको सिक्स्थ क्लास के बच्चे मिलेंगे, यानी उनको एक कन्वीनियंट कैटेगरी के अंदर जो डिवाइड कर लिया गया, उनको एक ग्रुप बना दिया गया है, तो वो कहलाता है क्लासिफिकेशन। देखिए लिखा हुआ है the process is classification. Classification क्या होता है? Classification is the process by which anything is grouped into convenient categories based on some easily observable character. Classification का मतलब होता है जो भी ऑर्गेनिज्म है उसको हम एक कैटेगरी के अंदर जो है उसको ग्रुप बना लेते हैं, ताकि उसमें जो भी कैरेक्टर है वो ईजिली ऑब्जर्वेबल हो रहे हैं, उसका एक जो ग्रुप बन जाता है उसको बोलते हैं क्लासिफिकेशन। ओके, अब जो भी वो ग्रुप कहलाता है उसको बोल सकते हो आप टैक्सा। कैसे? मान लीजिए मैं कहता हूँ डॉग्स का एक ग्रुप हो गया तो वो एक क्लासिफिकेशन हो गई। मैं मान लीजिए बोल देता हूँ कि कैट्स कैट्स का एक ग्रुप हो गया तो वो क्या होगी क्लासिफिकेशन। मैमल्स का, वीट का, राइस का, प्लांट्स का, एनिमल्स का, ऐसे हर एक ग्रुप हो गया। अब जो वो ग्रुप है या फिर वो जो रैंक है उसको बोल सकते हो आप टैक्सा। लिखा हुआ है देखिए, Are convenient categories use to study organism, the scientific term for these categories is taxa. तो ये जो कैटेगरी बनाई है हमने डॉग्स की, कैट्स की, मैमल्स की, वीट की, राइस की, प्लांट्स की, एनिमल्स की, उसमें जो साइंटिफिक टर्म जो यूज़ की जाती है वो यूज़ की जाती है टैक्सा। याद रह गया सिंपल। जैसे फॉर एग्जांपल ने बात की थी सिक्स्थ क्लास, तो सिक्स्थ क्लास क्या है, एक टैक्सा हो गई, मतलब वो एक ग्रुप हो गया, उसको हमने साइंटिफिक टर्म दे दी गई है।
अब सिक्स्थ क्लास के अंदर भी बहुत सारे और ग्रुप बन सकते हैं। जैसे मैं बोल सकता हूँ यहाँ पे सिक्स्थ क्लास में बॉयज़, बॉयज़ का एक अलग ग्रुप हो गया, मैं कह देता हूँ गर्ल्स, तो ये गर्ल्स का एक अलग ग्रुप हो गया। तो सिक्स्थ क्लास के अंदर भी डिफरेंट डिफरेंट टेक्सा हो गई। ये साइंटिफिक नाम दिया है, मतलब मैंने ग्रुप को नाम दे दिया यहाँ पे टेक्सा, और कुछ भी नहीं है। जैसे आपको यहाँ पे अभी समझ में आ जाएगा, देखिए प्लांट्स जो होते हैं, प्लांट्स वो टेक्सा है, बट वीट भी तो प्लांट्स के अंदर आते हैं, बट वीट का एक अलग ग्रुप हो गया, वो भी एक अलग टेक्सा हो गया। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं बात कर लूँ एनिमल्स की, तो एनिमल्स के अंदर ही तो मैमल्स आते हैं और मैमल्स में आपका डॉग्स आ सकता है। बट ये अगर हम सिंपल सिंपल देखें तो ये डिफरेंट लेवल पे तो एक अलग अलग टेक्सा हो गए ना। But you know that a dog is a mammal and mammal are animals, therefore animal, mammal, dog represent taxa at different level. तो वो जो टेक्सा है, वो जो ग्रुप है, वो अलग अलग लेवल पर भी हो सकता है। जैसे मैं ये बोल दूँ कि बॉयज़, एक स्कूल के अंदर बॉयज़ है, बॉयज़ हो गए पूरा एक टेक्सा, ओके, बट उसके अंदर भी अलग अलग क्लास में हो सकते हैं, मतलब सिक्स्थ क्लास के हो गए, सेवन्थ के हो गए, एट्थ के हो गए, नाइन्थ के हो गए, टेंथ के हो गए, इलेवंथ के हो गए, ट्वेल्थ के हो गए, तो इसके अंदर भी अलग अलग टेक्सा बन गए, यानी अलग अलग लेवल पर हमने उसको डिवाइड कर दिया गया है। ओके, जब हम टेक्सा बना लेते हैं तो उसके बाद में आता है taxonomy. Now what is taxonomy? अगर आपको यहाँ पे एन ओ एम वाई ये स्पेसिफिक कहीं पे भी देखने को मिल जाए तो इसका मतलब होता है अरेंजमेंट। इसका मतलब क्या होता है? अरेंजमेंट होता है। जैसे लॉजी कहीं पे भी लिख जाए, जैसे Biology, तो यहाँ पे लॉजी जो होता है उसका मतलब होता है स्टडी। इसी तरह अगर आपको एन ओ एम वाई दिख जाए इसका मतलब होता है अरेंजमेंट। तो यहाँ पे आगे क्या लिखा है? टैक्सो यानी टैक्सा, टैक्सानोमी मतलब टैक्सा की क्या करेंगे? अरेंजमेंट कर देंगे। एक स्पेसिफिक सिस्टम होगा या रूल्स होंगे जिसके अकॉर्डिंग हम उनको अरेंज करेंगे, वो कहलाता है टैक्सोनॉमी। ओके, तो हम बात करने वाले हैं टैक्सोनॉमी की। देखिए लिखा हुआ है, based on characteristics all living organism can be classified into different taxa. The process of classification is taxonomy. External और internal structure along with the structure of cell development या फिर process and ecological information of organism are essentially and form the basic of modern taxonomic study. तो यहाँ पर जो टैक्सोनॉमी के अंदर कौन कौन से प्रोसेस आते हैं, सबसे पहले बात करते हैं। सबसे पहले कैरेक्टराइजेशन आता है, आइडेंटिफिकेशन आता है, क्लासिफिकेशन आता है और नोमेनक्लेचर आता है। ये सभी are the process that basis of taxonomy. तो आपसे ये पूछा जा सकता है which of the following is not a basis of taxonomy. तो यानी टैक्सोनॉमी का कौन सा एक बेसिक नहीं है, कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन और ये कोई एक अलग जो वो ऑप्शन दे देंगे। तो ये आपको याद रखने होंगे, ये चारों जो है वो बेसिक है किसके, टैक्सोनॉमी के प्रोसेस के लिए। ओके, अब हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं टैक्सोनॉमी के बारे में बाद में, कि यहाँ पर जो भी टैक्सोनॉमी होता है इसका मतलब होता है अरेंजमेंट, और अरेंजमेंट जो वो पहले भी की जाती थी, बट वो पहले किस बेस पे की जाती थी, the earliest classification were based on the use of various organism, कि जो भी ऑर्गेनिज्म है उसको किस प्रकार में हम यूज़ कर रहे हैं तो उसको उसी बेस पे हम टैक्सोनॉमी यानी उसको अरेंज कर लेते थे। बट अब ऐसा नहीं है, उसको एक सिस्टमेटिक वे के अंदर रख दिया गया है।
आगे लिखा है देखिए, human beings were since long not only interested in knowing more about different kind of organism and their diversities but also the relationship among them. तो अब हम केवल उनको ग्रुप नहीं बना रहे हैं, उनके बीच में रिलेशन भी देख रहे हैं कि क्या है। This branch of study was refer to as the systematic, और ये जो ब्रांच कहलाती है उसको बोलते हैं systematic. The word systematic is derived from the Latin word systema which means a systematic arrangement of organism. अब यहाँ पे ये जो है हम क्या करें, सिस्टमेटिक अरेंजमेंट कर रहे हैं, तो उसी को तो हम बोल रहे थे क्या, टैक्सोनॉमी। आगे यहाँ पे ये जो एक लीनस ने जो बुक लिखी थी, कार्ल्स लीनस ने, कौन सी, Systema Naturae as the title of his publication. The scope of systematic was later enlarged to include identification, nomenclature and classification. तो बाद में जो सिस्टमेटिक के अंदर यही चीज़ें यूज़ की गई जो हमने टेक्सोनॉमी की है, आइडेंटिफाई करना है, फिर नोमेनक्लेचर देना और फिर उनके ग्रुप बना देने हैं। Systematic takes into account evolutionary relationship between organism, और इसके अंदर जो है हम इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप भी जो है वो देखते हैं अगर हम किसी चीज़ को सिस्टमेटिक वे के अंदर अरेंज कर रहे हैं तो। ओके, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज के बारे में। अब यहाँ पे देखिए, classification is not a single step. जो क्लासिफिकेशन होता है वो एक सिंगल स्टेप का प्रोसेस नहीं है, but involves hierarchy of steps in which each step represent a rank और कैटेगरी। इसको सिंपल सिंपल वर्ड में समझिए, what is hierarchy. Hierarchy क्या होता है, किसी भी चीज़ को एक ऑर्डर के अंदर अरेंज करना। जैसे स्कूल में होता है ना, first class, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eight, nine, ten, eleventh, तो ये क्या एक ऑर्डर है जिसके अंदर अरेंज कर रखा है, इसको भी आप बोल सकते हो ये एक हायरार्की है। इस टाइप में किसी चीज़ को अरेंज करने को क्या बोलते हैं, हायरार्की बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पर क्लासिफिकेशन के अंदर ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनको हम एक ऑर्डर के अंदर अरेंज करते हैं, वो बनता है classification. Since the category is a part of overall taxonomic arrangement, it is called taxonomic category and all categories together constitute the taxonomic hierarchy. और वो क्या बना लेता है, एक टैक्सोनॉमिक हायरार्की बना लेता है कि उन सब चीज़ों को हम अरेंजमेंट कर देते हैं एक ऑर्डर के अंदर। अब यहाँ पे जो हर एक कैटेगरी होती है, जैसे हम स्कूल की बात इसीलिए मैं आपको बार बार बता रहा हूँ क्योंकि स्पीच स्टूडेंट ने जो इससे रिलेट कर पाते हैं। First, second, third, fourth, fifth class हो गई, तो each category refer to as the unit of classification. तो ये चीज़ सिंपल क्या है, एक यूनिट हो गई क्लासिफिकेशन की। In fact represent a rank and is commonly known as taxon. तो अब मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि उसको आप टैक्सोन बोल सकते हो या फिर रैंक बोल सकते हो, वही आपका होता है कैटेगरी जो होती है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कि इसको हम कैसे करते हैं, कैसे हम इसको समझ सकते हैं। देखिए, taxonomy categories and hierarchy can be illustrated by an example. तो एग्जाम्पल दिया गया क्या, insect represent a group of organism. तो इंसेक्ट के अंदर एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म होती है, उनमें क्या शेयर होता है, share common feature like three pair of jointed leg. तो यहाँ पे थ्री पेयर ऑफ जो वो जॉइंटेड जो लेग्स हो गए, तो इसका मतलब क्या है, वो क्या होगा जाएगा आपका एक इंसेक्ट के अंदर आ जाएगा।
And thus were a given a rank और कैटेगरी। तो वहाँ पे उसको एक कैटेगरी या फिर रैंक या फिर टेक्सोन जो उसको बना दिया जाता है। जैसे हम स्कूल के अंदर जो फर्स्ट क्लास में पढ़ने वाले बच्चों की जो बुक्स होगी वो बिल्कुल सेम होगी, लगभग सिमिलर एज के होंगे। यहाँ पे इसी तरह सेकंड क्लास में, थर्ड क्लास में, फोर्थ क्लास में, तो ये भी क्या बना दिया गया, उसको एक अरेंज कर दिया गया है, उसको एक रख दिया गया है, उसको एक टेक्सोन दे दिया गया है। तो ये भी क्या हो गया, क्लासिफिकेशन हो गया है। ओके, उसके बाद हम बात करेंगे कि यहाँ पर अब ये क्वेश्चन आता है कि हम उनको कैसे जो है वो कैटेगरीज के अंदर उनको रखेंगे। तो यहाँ पे लिखिए, देखिए, now the question you may ask is how to place an organism in various category. तो हम बहुत अलग अलग कैटेगरी के अंदर ऑर्गेनिज्म को कैसे रखेंगे। तो सबसे पहला बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है, the basic requirement the knowledge of characters. यानी जो भी हमने बात, जो भी ऑर्गेनिज्म की बात करें उसके कैरेक्टर्स देखने पड़ेंगे। यानी जैसे हमने बात की थी इंसेक्ट की, तो वहाँ पे करेक्टर क्या हो गया, वहाँ पर जो वो three pair of jointed legs हो गई, वो इसका एक करेक्टर हो गया, तो वो इंसेक्ट के अंदर आ गया। Of an individual और a group of organism, this help in identifying similarities and dissimilarities. तो अगर हम उस ऑर्गेनिज्म के करेक्टर देख लेते हैं तो अब हम पता चल जाएगा कि कौन सा दूसरा जो ऑर्गेनिज्म है उसके जो करेक्टर हैं वो क्या बिल्कुल सिमिलर हैं या फिर वो डिफरेंट हैं। तो इससे हम यहाँ पे उसको kind of organism as well as of other kind of organism के हिसाब से उनको एक कैटेगरी या फिर ग्रुप दे पाएंगे। अब हम यहाँ पे सबसे बेसिक जो सेवन कैटेगरीज है उसको हम बात करने वाले हैं, और वो सेवन कैटेगरीज कौन कौन सी है। सबसे पहले हम बात करेंगे स्पीसीज के बारे में। यहाँ पे आता है आपका आपका किंगडम बोल सकते हो, फिर आपका आता है फाइलम आता है, फिर आपका आ जाता है क्लास ऑर्डर, ओके, फिर आपका आ जाता है क्लास, फिर आ जाता है आपका ऑर्डर, या फिर फिर उसके बाद आ जाता है फैमिली, फिर आ जाता है जीनस एंड then आता है स्पीसीज। तो species, genus, family, order, class, phylum, kingdom, ये आपके सेवन जो हैं वो हम कैटेगरीज के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले जिसके बारे में बात करने वाले हैं वो सबसे बेसिक, सबसे मेन है स्पीसीज। यानी अगर कोई भी दो ऑर्गेनिज्म जिनकी स्पीसीज सेम है तो वो बिल्कुल सेम है, उनके अंदर जो डिफरेंट होंगे वो सबसे कम होंगे और उनके अंदर जो करेक्टर होंगे वो सबसे ज़्यादा सिमिलर होंगे। फॉर एग्जांपल हम बात करें होमोसेपियन की, तो जैसे मैं भी एक ह्यूमन हूँ और आप भी एक ह्यूमन हैं, तो हमारे अंदर जो करेक्टर होंगे वो बहुत ज़्यादा सिमिलर होंगे। यानी आपके भी टू हैंड होंगे, टू लेग्स होगी, टू आइज़ होगी, टू ईयर्स होंगे, वन नोज होगा। तो इस टाइप से जो है ये हमारे करेक्टर होते हैं और ये बिल्कुल सिमिलर होंगे आप में और मेरे के अंदर। चलिए बात करते हैं taxonomic studies consider a group of individual organism with fundamental similarities as a species. तो सबसे ज़्यादा जो सिमिलरिटीज मिलेगी वो स्पीसीज में मिलेगी। One should be able to distinguish one species from the other closely related species based on the distinct morphological difference. तो मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस के हिसाब से एक स्पीसीज दूसरे स्पीसीज से डिफर कर सकते हो। कैसे एग्जांपल दिया गया मैग्नीफेरा इंडिका का और सोलेनम ट्यूबरेसम यानी पोटैटो का एंड पैंथेरा लियो लायन का। तो जो आपकी लियो है, ट्यूबरेसम है और इंडिका है, ये क्या है, थ्री स्पीसीज है। देखिए all the three name indica, tuberosum and leo represent a specific epithet, यानी एक अलग अलग स्पीसीज है। और जो फर्स्ट वर्ड लिखा गया है मैग्नीफेरा, सोलेनम और पैंथेरम, ये क्या है आपके जेनरा हैं जो कि एक अलग हायर लेवल ऑफ टैक्सोन या फिर कैटेगरी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं।
मैंने आपको ये स्टार्टिंग में बता दिया था कि एक जीनस के अंदर वन और मोर देन वन स्पीसीज जो हो वो हो सकती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ये भी आपको याद रखनी पड़ेगी। आगे लिखा है but having morphological similarities, for example Panthera. Panthera has another species called epithet called tigris and Solanum indicate species like nigrum. तो सोलेनम ट्यूबरोसम भी हो सकता है और सोलेनम नाइग्रम भी हो सकता है, यानी यहाँ पे सोलेनम जेनरा के अंदर दो डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज आ गई है। इसी तरह पैंथेरा लियो जो है वो लियो एक अलग स्पीसीज हो सकती है और टाइग्रेस भी हो सकती है। पैंथेरा लियो भी हो सकता है और पैंथेरा टाइग्रेस भी हो सकती है। अगर हम ह्यूमन की बात करें तो हमारा ह्यूमन का क्या नाम आता है, Homo sapien. The scientific name thus for human being क्या होता है, होमो हमारा क्या जीनस है और सेपियन हमारी क्या है, स्पीसीज है। उसके बाद जो नेक्स्ट हायर कैटेगरी आती है वो आती है आपकी जीनस। अब जीनस के अंदर क्या होता है, सिमिलरिटीज जो है वो कम हो जाती है, उतने ज़्यादा सिमिलर नहीं रहते जितना स्पीसीज रहते हैं। स्पीसीज में सबसे पहले आप ये बोल सकते हो कि ये इंटरब्रीड कर सकते हैं, यानी रिप्रोडक्शन कर सकते हैं, मतलब जो स्पीसीज होगी वो वहाँ पे इंटरब्रीड कर पाएगी और वहाँ पे उनके बीच में रिप्रोडक्शन हो पाएगा। Genus comprise a group of related species which have more character in common in comparison to species of other genera. अब ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, अदर जेनरा, मतलब यहाँ पे अगर हम बात करें सोलेनम की, ओके, या फिर मैग्नीफेरा की, तो यहाँ पे सोलेनम के जो करेक्टर है वो ज़्यादा कॉमन होंगे और मैग्नीफेरा के जो करेक्टर हैं वो मैग्नीफेरा मैग्नीफेरा वाले ज़्यादा सिमिलर होंगे। बट सोलेनम और मैग्नीफेरा के अंदर हमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो लाइन दिखा हुआ है, genus comprise a group of related species which have more character in common in comparison to species of other genera. अगर अदर जेनरा की बात करें तो यहाँ पे करेक्टर बहुत ज़्यादा डिफर हो जाएंगे, बट अगर सेम जेनरा है तो लगभग लगभग कैटेगरी जो हमें करेक्टर देखने को मिलेंगे वो लगभग सेम मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम बात करें तो पैंथेरा लियो, पैंथेरा पार्डस और पैंथेरा टाइग्रस, यानी हमारा जो लायन, लियोपर्ड और टाइगर है इनके करेक्टर कुछ हद तक कॉमन है। बट अगर मैं एग्जाम्पल ले लूँ केट का, तो यहाँ पर उससे तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसका जीनस ही जो वो डिफर हो जाता है। The genus differ from other genus Felis which include cats. तो कैल जो केट्स होता है उनका जो जीनस होता है वो कौन सा होता है, फेलिस होता है। तो इस टाइप से जो अलग अलग जीनस हो गए उनके करेक्टर ज़्यादा डिफर होंगे, बट सेम जीनस के अंदर अलग अलग स्पीसीज हो गए उनके करेक्टर थोड़े ज़्यादा कॉमन होंगे। उसके बाद जो हायर कैटेगरी आती है वो आती है फैमिली। अब फैमिली क्या कर लेती है, as a group of related genera, जो भी सेम टाइप के जीनस है उनको एक सेम के अंदर डाल देती है। कैसे? आप उसी लायन और टाइगर वाले का एग्जाम्पल ले लीजिए। पहले हमारे जीनस जो थे वो थे फेलिस। फेलिस किसके लिए था? कैट के लिए। और पैंथेरा किसके लिए था? जो हमारे लायन हो गए, टाइगर हो गए, ओके, और या फिर लियोपर्ड हो गए, इनके जो जीनस थे वो अलग अलग थे। मतलब कैट्स का फेलिस जीनस था, वो जो हमारे लायन टाइगर हो गए इनका जीनस था पैंथेरा। बट अब इनकी फैमिली जो है वो बिल्कुल सेम हो जाएगी। फैमिली कौन सी हो जाएगी? फैमिली हो जाएगी फेलिडी, यानी फेलिडी के अंदर हमारे दोनों जीन्स आ गए। कौन कौन से? पैंथेरा वाला भी आ गया और हमारा फेलिस वाला भी आ गया। तो इस टाइप से आप समझ सकते हो कि जो सेम होते जाएंगे वो मिलते जाएंगे। इसी तरह सोलेनम की बात करें तो यहाँ पे Petunia, Datura are placed in the family Solanaceae. तो आपका सोलेनम जो है वो आपका एक अलग जीनस है, पिटूनिया एक अलग जीनस है, दतूरा एक अलग जीनस है, बट ये सारे के सारे एक ही फैमिली के अंदर आ जाते हैं। कौन सी फैमिली के अंदर? सोलेनेसी के अंदर आ जाते हैं। बट अभी भी आपको याद रखना है जो कैनेडी होती है, कैनेडी फैमिली अब भी अलग रहेगी। अब कैनेडी किसकी होती है? डॉग की। डॉग की फैमिली जो होती है वो कौन सी होती है? कैनेडी होती है। और कैट्स की फैमिली होती है वो कौन सी होती है? फेलिडी होती है। तो ये भी आप यहाँ पे याद रख सकते हो। फिर उस अगर हम हायर कैटेगरी पे चले जाएंगे यानी ऑर्डर में चले जाएंगे तो ऑर्डर में जो फैमिलीज है वो मिल जाएगी। यानी स्पीसीज के अंदर जीनस मिल गए थे, फिर जीनस के अंदर हमें कौन मिल गया था, सॉरी जीनस के बाद हमें मिल गई थी फैमिली, और फैमिली के बाद हमें कौन मिल जाएगा? ऑर्डर मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, you have seen earlier that categories like species, genus and families are based on number of similar characters. तो अब कौन सी फैमिली मिल गई है? Plant families like Convolvulaceae, Solanaceae are included in the order Polemoniales. तो जो कन्वोलिसी फैमिली है या फिर सोलेनेसी फैमिली थी वो दोनों फैमिली एक ही ऑर्डर के अंदर आ जाती है। कौन सी? पोलीमोनियल्स के अंदर आ जाती है। अगर हम एनिमल्स की बात करें तो यहाँ पे देखिए the animals order Carnivora, तो ऑर्डर जो कार्निवोरा है उसके अंदर आपकी फेलिडी और कैनिडी दोनों फैमिली आ जाती है। फेलिडी फैमिली किसके लिए थी? फेलिडी थी आपकी कैट्स और टाइगर्स की, और कैनिडी आपकी किसकी थी? डॉग्स की थी। बट इनका ऑर्डर जो होगा वो बिल्कुल सेम हो जाएगा, कौन सा? कार्निवोरा हो जाएगा। इसी तरह क्लास के अंदर जाएंगे तो क्लास में हमारे ऑर्डर सेम हो जाएंगे। This character include related order, for example order Primata. Primata order के अंदर मोंकी आ जाता है, गोरिल्ला आ जाता है, गिबन भी आ जाता है इन क्लास मेमेलिया। तो यहाँ पर जो आपके ऑर्डर प्राइमेटा है, कार्निवोरा है, वो सब किसके अंदर आ जाते हैं? मैमल्स के अंदर आ जाते हैं, along with the order Carnivora that include animals like tiger and dog. तो ये चीज़ आपको समझ में आ चुकी होगी। उसके बाद में फैमिली जो फाइलम जो है, फाइलम के अंदर बहुत डिफरेंट डिफरेंट क्लास भी आ जाती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे बात करें फीसिस की, एम्फीबियंस की, रेप्टाइल्स की, बर्ड्स की, तो ये सभी जो है जो भी मैमल्स वगैरह हैं ये सभी किसके अंदर आ जाते हैं? फा, फाइलम के अंदर आ जाते हैं। कौन सी फाइलम के अंदर? कोडेटा के अंदर आ जाते हैं। फाइलम कोडेटा के अंदर आ जाते हैं। कोडेटा को हम एनिमल किंगडम के अंदर डिटेल में डिस्कस करेंगे। वहीं पे अगर हम बात करें प्लांट्स की, तो प्लांट्स में फाइलम नहीं बोला जाता है। Classes with a few similar character are assigned to higher category called division. तो याद रखना है प्लांट्स के अंदर हम डिवीजन यूज करते हैं और एनिमल्स के अंदर हम जो वो फाइलम यूज करते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है किंगडम और फाइलम। फाइलम किसके लिए यूज़ किया जाता है? एनिमल्स के लिए, और डिवीजन किसके लिए यूज़ किया जाता है? प्लांट्स के लिए यूज़ किया जाता है वर्ड। फिर जो अलग अलग फाइलम या फिर डिवीजन है वो सभी एक ही किंगडम में आ जाते हैं। किंगडम हमारे पास दो बचते हैं, कौन सा? एनिमल किंगडम और प्लांट किंगडम। इसके अलावा अलग अलग किंगडम और भी होते हैं, जैसे मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई किंगडम भी होते हैं। ये हम आगे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन चैप्टर के अंदर रीड करेंगे। तो I hope आपको यहाँ तक समझ में आ चुका होगा। अब यहाँ पर एक लाइन होती है जहाँ से आपका कई बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यहाँ पे देखिए, However taxonomist have also developed sub categories. तो यहाँ पर सब कैटेगरीज भी होते हैं, मतलब सब फैमिली भी होती है, सब जीनस भी होता है, सब स्पीसीज भी होती है, सब ऑर्डर भी होते हैं, इस टाइप में भी होता है। In this hierarchy to facilitate more sound and scientific placement of various taxa, तो ताकि हम उसको और ज़्यादा डिटेल में अच्छे से रख पाएँ। अब एक लाइन लिखी हुई है, as we go higher from species to kingdom the number of common character goes on decreasing. ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है। जैसे जैसे हम यहाँ से स्पीसीज से किंग किंगडम की तरफ जाते हैं तो जो कॉमन करेक्टर होते हैं वो डिक्रीज होते हैं, डिक्रीज होते हैं, कम होते हैं। अब ऐसा क्यों है? देखिए दो स्पीसीज है। सबसे पहले हम बात करें जैसे होमोसेपियन, तो होमोसेपियन ह्यूमन ह्यूमन के कॉमन करेक्टर बिल्कुल ज़्यादा सबसे ज़्यादा मिलेंगे, जैसे आपके और मेरे करेक्टर सबसे ज़्यादा मिलेंगे। बट हम अगर जीनस के अंदर चले जाएंगे तो वहाँ पे करेक्टर इतने ज़्यादा नहीं मिलेंगे। जैसे किंगडम, तो हम बात करें यहाँ पे एनिमल की, तो एनिमल में तो सारे आ गए ना, तो क्या डॉग के और हमारे करेक्टर मिलते हैं? नहीं मिलते हैं। फाइलम की भी बात कर लेते हैं, कोर्डेटा, कोर्डेटा के अंदर बहुत सारे आ जाते हैं, तो यहाँ पर कौन कौन से आ जाते हैं, जैसे एम्फीबिया आ जाता है, रेप्टाइल आ जाता है। क्या रेप्टाइल के साथ हमारे करेक्टर इतने ज़्यादा मिलते हैं? नहीं मिलते हैं। फिर अगर हम आगे बात कर लें यहाँ पे क्लास की, मेमेलिया की ही बात कर लेते हैं। मेमेलिया के अंदर भी बहुत आ जाते हैं, जैसे डॉग आ जाता है, कैट आ जाता है, तो उसके साथ इतने करेक्टर मिल रहे हैं? नहीं मिल रहे हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं ऑर्डर की, कार्निवोरा के अंदर भी बहुत आ जाते हैं, तो क्या मिल रहे हैं? नहीं मिल रहे हैं। तो इसी टाइप में यहाँ पे सबसे ज़्यादा करेक्टर स्पीसीज में मिलते हैं, और जैसे जैसे हम ऊपर जाते जाते हैं जो कॉमन करेक्टर होते हैं वो कम होते जाते हैं। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। अब यहाँ पे जो है वो ऑर्गेनिज्म दिए गए हैं टैक्सोनॉमी कैटेगरीज के अंदर। ये टेबल सबसे इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसी टेबल से आपका A I P M T two thousand eleven में, ट्वेल्व में, neet टू थाउजेंड सिक्सटीन में और neet ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अंदर भी इसी टेबल से क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये टेबल आपकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब टेबल में क्या दिए गए हैं, अलग अलग phylum, division, class, order, family, genus और उनके बायोलॉजिकल नेम दिए गए हैं और कॉमन नेम दिए गए हैं। तो ये टेबल आपको पूरी अच्छे से करनी होगी क्योंकि इस चैप्टर की सबसे मेन टेबल है। मेन की बात करें तो यहाँ पे बायोलॉजिकल नेम होता है होमोसेपियन, तो जीनस तो होमो हो जाएगा, स्पीसीज आपकी सेपियन हो जाएगी, फैमिली होमिनिडी हो जाएगी, ऑर्डर प्राइमेटा हो जाएगा, क्लास मेमेलिया और, और फाइलम जो वो कोडेटा हो जाएगा। हाउस फ्लाई की बात करें तो मस्का डोमेस्टिका, यहीं से आपका neet ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अंदर क्वेश्चन आया था। जीनस मस्का हो जाएगा, फैमिली मस्किडी हो जाएगी, ऑर्डर डायप्टेरा हो जाएगा, क्लास इंसेक्टा हो जाएगी, आर्थ्रोपोडा हो जाएगी, यही पूछा गया था। मैंगो की बात करें मैग्नीफेरा इंडिका, यहाँ पे जीनस मैग्नीफेरा हो जाएगा, फैमिली आपके एनार्केडिसी हो जाएगी, ऑर्डर आपका सेपियंडेल्स हो जाएगा, क्लास डाइकोटिलिडन हो जाएगी, डिवीजन आपका एंजियोस्पर्म हो जाएगा। वीट की बात करें Triticum aestivum, genus Triticum, family Poaceae, order Poales, class monocotyledon और आपका डिवीजन हो जाएगा एंजियोस्पर्म। इसके अलावा आपका हॉर्स जो है वहाँ से neet टू थाउजेंड सेवनटीन में क्वेश्चन आ चुका है, जो पुरानी ncert है वहाँ से, बट आपको बता देते हैं कि हॉर्स के अंदर आपका जो फैमिली होती है वो इक्विडी होती है, ऑर्डर आपका पेरिसोडेक्टाइल होता है। ऑर्डर पूछा गया था, आपको याद रखना है, पेरिसोडेक्टाइल होता है, क्लास मेमेलिया होती है और आपका जो फाइलम होता है वो कोडेटा होता है, आपको यहाँ पे सामने लिखा हुआ भी दिखाई दे जाएगा।
ओके, अब हम बात करने वाले हैं टैक्सोनॉमिकल एड्स के बारे में। अब यहाँ पर क्या होता है, जो भी टैक्सोनॉमिक होती है, जो अलग अलग ऑर्गेनिज्म या फिर स्पीसीज है, उनको स्टडी करना बहुत आसानी हो जाती है। Taxonomic studies of various species of plants, animals and other organism are useful in agriculture, forestry, industry and in general in knowing over bio resources and their diversity. तो हमें किसी भी ऑर्गेनिज्म का उसका यूज़ है क्या नहीं है, वो सब करने के लिए उसको स्टडी करना पड़ता है। The study would require correct classification and identification of organism, यानी हमें ये पता होना चाहिए कि वो कौन सा किस ग्रुप के अंदर आता है और क्या चीज़ है उस ऑर्गेनिज्म के अंदर। अब आइडेंटिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म रिक्वायर क्या रिक्वायर होता है, intensive laboratory and field study. तो किसी ऑर्गेनिज्म को जो स्टडी करने के लिए या फिर उसको आइडेंटिफाई करने के लिए भी हमें बहुत ज़्यादा लेबोरेटरी या फिर फील्ड स्टडी करनी पड़ती है। जब ये सब कुछ कर लेते हैं तो उसको क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं। The collection of actual specimen of plants and animal species is essentially and is the prime source of taxonomic study. तो हम उसको एक स्पेसिमेन जो है उसको एक्चुअल में कलेक्ट कर लेते हैं ताकि हमें उसकी जो भी स्टडी करनी है वो वहाँ से आसानी से हो पाए। आगे लिखा है biologist have establish certain procedure and techniques to store and preserve the information as well as the specimen. तो स्पेसिमेन या फिर उससे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होती है उसके लिए अलग अलग प्रोसीजर और टेक्निक्स बताई गई है बायोलॉजिस्ट के द्वारा, जिसके द्वारा हम उनको रखते हैं। Some of these are explain to help to understand. तो यहाँ पे हम बात करेंगे किसके बारे में, जैसे हर्बेरियम के बारे में बात करेंगे, बोटेनिकल गार्डन के बारे में, जूलॉजिकल पार्क, म्यूजियम की वगैरह के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं हर्बेरियम के बारे में। दो हज़ार तेरह और neet दो हज़ार अठारह में क्वेश्चन आए हुए हैं। ओके, तो हमें कंप्लीट अच्छे से पढ़ लेना है क्या लिखा हुआ है। Herbarium is a store house of collected plant specimen that are dried, pressed and preserved on sheet. यानी यहाँ पे क्या करते हैं, जो हम मेनली प्लांट स्पीसीमेन लेते हैं, मेनली क्या लेते हैं यहाँ पर प्लांट्स ही लिए जाते हैं, उनको पहले ड्राई किया जाता है, फिर प्रेस्ड किया जाता है और फिर उस शीट्स के ऊपर उनको प्रिजर्व कर लिया जाता है। ओके, यही लाइन आई हुई है neet के अंदर। Further these sheets are arranged according to a universal accepted system of classification. फिर उन सीट्स को एक जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड मेथड है उसके अकॉर्डिंग उनको रख लिया जाता है। These specimen along with their description on herbarium sheet, उनको एक हर्बेरियम शीट के ऊपर उनका डिस्क्रिप्शन दे दिया जाता है। Become a store house और repository for future use. The herbarium sheet also carry, अब ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपका neet टू थाउजेंड सिक्सटीन में क्वेश्चन आ चुका है, कंप्लीट ध्यान से पढ़ना। The herbarium sheet also carry a label providing information about date, place of collection, English, local and botanical names, family, collector name etcetera. तो यहाँ पे क्या क्या मिलेगा, डेट मिलेगी, प्लेस मिलेगा कि किस डेट को कहाँ से उसको कलेक्ट किया गया, उसका इंग्लिश नेम मिलेगा, उसका लोकल नेम मिलेगा और जो उसका बायोनोमियल नोमेनक्लेचर उसके अकॉर्डिंग उसका बॉटनिकल नेम होगा, उस प्लांट की फैमिली होगी और जो उसने भी कलेक्ट किया उसका नाम भी होगा। Herbaria also serve as quick referral system. तो यहाँ पे ये बहुत ही जल्दी हमें पता चल जाता है। और यहाँ पे ये हर्बेरियम सीट डिफरेंट काइंड की यहाँ पे रखी हुई है, ये यहाँ पे डायग्राम भी दिया गया है।
उसके बारे में बात करते हैं बोटेनिकल गार्डन। अब बोटेनिकल गार्डन में क्या होता है, the specialised garden है collection of living plants. Seeds के ऊपर तो क्या कर रहे थे, उनको कलेक्ट करके उनको ड्राई करके और प्रेस करके रख रहे थे सीड्स के ऊपर, बट यहाँ पे लिविंग प्लांट्स होता है रेफरेंस के लिए। और यहाँ पे क्या होता है, in these garden are grown for identification purpose and each plant is labelled. यहाँ पर भी प्लांट को लेबल किया जाता है। सीड के अंदर तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती थी, date, place, English, local name, but यहाँ पे क्या होता है, indicate its botanical scientific name and its family. तो उसका बोटेनिकल नेम और उसकी फैमिली जो है उस प्लांट के आगे लिखी होती है। The famous botanical garden कहाँ पे है, क्यू इंग्लैंड के अंदर। इटेनिकल बॉटनिकल गार्डन होवरा यानी इंडिया के अंदर है। National botanical research institute Lucknow के अंदर है। उसके बाद बात करते हैं म्यूजियम में। अब म्यूजियम क्या होता है, म्यूजियम आपका स्कूल एंड कॉलेज के अंदर भी हो सकता है। Biological museum are generally setup in educational institute, ज़्यादातर इनको एजुकेशनल इंस्टीट्यूट के अंदर होता है। वहाँ पे क्या होता है, म्यूजियम है कलेक्शन ऑफ प्रिजर्व्ड प्लांट, यहाँ पे प्रिजर्व्ड है, यहाँ पे लिविंग कुछ भी नहीं है। Preserve plants and animal species, यहाँ पे प्लांट्स और एनिमल्स दोनों को रख सकते हैं। देखिए हर्बेरियम के अंदर केवल प्लांट्स को रखा जा रहा था, बोटेनिकल गार्डन के अंदर लिविंग प्लांट्स को रखा जा रहा था। जो हमारा म्यूजियम है वहाँ पे प्रिजर्व करके रखा जा रहा है, प्लांट भी रखे जा रहे हैं, एनिमल भी रखे जा रहे हैं। Specimen are pressed and container in a jar और इन ए प्रिजर्वेटिव सॉल्यूशन, यहाँ पे प्रिजर्वेटिव सॉल्यूशन होते हैं उनके अंदर रखे जाते हैं। Plants and animal specimen may also be preserved as dry specimen. अब यहीं से हमारा neet टू थाउजेंड एटीन में क्वेश्चन आ चुका है। देखिए insect, insect are pressed in insect box after collecting, killing and pinning. तो पहले जो इंसेक्ट को क्या किया जाएगा, कलेक्ट किया जाएगा, फिर किल किया जाएगा, फिर पिनिंग करके उसको इंसेक्ट बॉक्स के अंदर रखा जाता है इंसेक्ट्स को। Large animals like birds and mammals are usually stuffed and preserved. जो लार्ज एनिमल होते हैं उनको पहले स्टफ और फिर प्रिजर्व किया जाता है। Museum often have collection of skeletons, यहाँ पे एनिमल्स के स्केलेटन भी हो सकते हैं। बट अगर आप ये बोल दो कि बहुत सारे फोटोग्राफ लगा के क्या म्यूजियम बन सकता है, जी नहीं, फोटोग्राफ से कभी म्यूजियम नहीं बन सकता। neet टू थाउजेंड थर्टीन में इस टाइप का क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जूलॉजिकल पार्क्स में। यहाँ पे होंगे लिविंग एनिमल्स, जैसे बोटेनिकल गार्डन के अंदर लिविंग प्लांट्स थे, ऐसे लिविंग एनिमल होंगे। These are the places where wild animals are kept in protected environment. तो वाइल्ड एनिमल्स को प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट के अंदर रखा जाता है। Under human care and which enable us to learn about their food habitat and behaviour. All animal in a zoo are provided as far as possible the condition similar to their natural habitat. ज़्यादा से ज़्यादा ये कोशिश की जाती है उनका नेचुरल हैबिटेट वहाँ पे प्रोवाइड किया जाए। यहाँ पे ये अलग अलग जो है वो फोटोज़ दी गई है, यहाँ पे लिखा गया है ये जो आपके जूस के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हो ह्यूमंस यहाँ पे देखने भी आए हैं एलिफेंट वगैरह को, तो इस टाइप से। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि यहाँ से हमारे जो क्वेश्चन है वो टू थाउजेंड थर्टीन में आ चुके हैं, टू थाउजेंड एटीन में आ चुके हैं और टू थाउजेंड नाइनटीन में आ चुके हैं। तो की सबसे इंपॉर्टेंट है। ओके, एक एक लाइन इंपॉर्टेंट हो जाती है। Key is another taxonomical aid, ये भी एक टैक्सोनॉमिकल एड है, जैसे आपका म्यूजियम है, बोटेनिकल गार्डन है, हर्बेरियम सीट है, उसी तरह से यहाँ पे क्या होता है, use for identification of plants and animals, दोनों को आइडेंटिफाई करने के काम आता है, प्लांट्स और एनिमल्स को। किस बेस पे, based on similarities and dissimilarities. यहाँ पे जो बेस दिया गया कि कौन कौन से सिमिलर है, कौन कौन से डिसिमिलर है, उनके बेस पे हम प्लांट्स और एनिमल्स को आइडेंटिफाई करते हैं। The keys are based on the contrasting, contrasting मतलब होता है opposite character, generally in a pair called couplet, एक पेयर के अंदर लिया जाता है और फिर कपलेट। जैसे फॉर एग्जांपल हाइट, हाइट में वो लॉन्ग है या शॉर्ट है, तो लॉन्ग एंड शॉर्ट क्या हो गए, ऑपोजिट हो गए, और ये पेयर के अंदर आ गया हाइट, तो ये क्या हो गया, कपलेट हो गया। इस तरह से it represent the choice made between two opposite option, this result in acceptance of only one and rejection of other. तो जैसे आप कुछ भी कपड़े लेने जाते हो तो आपको दो कलर दिया जाता है, या तो आप रेड ले लो या फिर ब्लू ले लो, तो यहाँ पे आप एक ही ले सकते हो। इसी तरह से यहाँ पे ऑपोजिट होते हैं और यहाँ पे क्या होता है, केवल एक को ही जो है वो एक्सेप्ट करना पड़ता है, acceptance of only one and rejection of the other. Each statement in the key is called a lead. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हर एक स्टेटमेंट लिखी होती है की के अंदर वो उसको क्या कहा जाता है, लेड कहा जाता है, और यहाँ से क्वेश्चन आ भी चुका है। Separate taxonomy key are required for each taxonomy categories, हर एक टेक्सोनोमी कैटेगरी के अंदर अलग अलग टेक्सोनोमी कीज होती है। सच एज फैमिली हो गई, जीनस हो गया, स्पीसीज हो गया, फॉर आइडेंटिफिकेशन पर्पज। जैसे फैमिली का अलग अलग की हो जाएगा, जीनस का अलग हो जाएगा, स्पीसीज का अलग हो जाएगा, आइडेंटिफाई करने के लिए। Keys are generally analytical in nature, ज़्यादातर ये एनालिटिकल इन नेचर होता है। ये हो गई की की बात। अब इसके अलावा और भी चीज़ें हो सकती है, जैसे आपका फ्लोरा हो सकता है, मैनुअल हो सकता है, मोनोग्राफ हो सकता है और कैटलॉग भी हो सकता है। Are some other means of recording description. अब ये एक एक करके पढ़ेंगे। They are also help in correct identification, ये भी आइडेंटिफिकेशन में मदद करते हैं। पहले बात करते हैं फ्लोरा की। फ्लोरा एंड फोना आप पढ़ते हो, फोना क्या होता है, फ्लोरा क्या होता है, पहले फ्लोरा देखते हैं। Flora contain the actual amount of habitat and distribution of plants. तो जो वो प्लांट्स होते हैं वो एक्चुअल वहाँ पर कि, किस टाइप का वहाँ पे हैबिटेट है और किस टाइप के वहाँ पे प्लांट्स है एक एरिया के अंदर, उसको बोला जाता है फ्लोरा। फोना क्या होगा, किस टाइप के एनिमल्स और किस टाइप का उनका हैबिटेट और किस टाइप से वो एनिमल्स डिस्ट्रीब्यूट है, उसको बोला जाता है fauna. These provide the index of the plant species found in in particular area. इससे हमें ये पता चलता जाता है कि वहाँ पे कितने प्लांट स्पीसीज वहाँ पे मिलते हैं। ये हो गई फ्लोरा की बात। फोना भी आप यहाँ पे अगर एनिमल लगा दोगे हो जाएगा फोना। अब बात करते हैं मैनुअल्स क्या होते हैं। Manuals are useful in providing information for the identification of name of species found in an area. एक एरिया के अंदर किस कौन कौन से नेम की स्पीसीज मिलती है उसकी इंफॉर्मेशन किससे मिलती है हमें, मैनुअल से मिलती है। अब मोनोग्राफ क्या होता है, monograph contain the information of any one taxa. केवल किसी भी एक टैक्सोन यानी किसी भी एक ग्रुप की जो इन्फॉर्मेशन होगी वो कौन देगा, मोनोग्राफ देगा। मोनो का मतलब होता है सिंगल।
नेक्स्ट हम बात करते हैं कैटालॉग। कैटालॉग क्या होता है? अल्फाबेटिकल अरेंजमेंट ऑफ स्पीसीज, जो स्पीसीज होते हैं उनको अल्फाबेटिक अरेंज कर देना उसको बल कहलाता है क्या? कैटालॉग कहलाता है। और यहाँ से आपका टू थाउजेंड एटीन में क्वेश्चन भी आ चुका है जो मैच the following question था। ओके, तो इसी के साथ ही हमारा जो चैप्टर कंप्लीट होता है। ओके, यहाँ पर ये समरीज लिखी गई है जो भी हमने बताया इसके बारे में, और यहाँ पे आपके ये एक्सरसाइज वगैरह के क्वेश्चन हैं। तो ये सब कुछ था इस चैप्टर के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।